Hello everyone, good morning and welcome to ambitiousbaba.com. We are back with our daily current affairs. तो चलिए जानते हैं 30 जून के current affairs क्या हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, आज की क्लास का पीडीएफ का लिंक और हमारे current affairs ऐप का लिंक सभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहाँ से जाके आप उन सबको चेकआउट कर सकते हैं। ऑल्सो अगर आप यूट्यूब पर नए हैं या आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पर एक बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि कोई भी वीडियो अलर्ट आप मिस नहीं करें फ्रॉम Ambitious Baba. तो चलिए let's move to the questions. पहला सवाल, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दुनिया का पहला plasma therapy cum trial project start करने की घोषणा की है गंभीर कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is A Maharashtra. Maharashtra के मुख्यमंत्री ने की है ये अनाउंसमेंट। आगे बढ़ने से पहले हम बात कर लेते हैं, महाराष्ट्र के सीएम ने हाल ही में एक, अ, स्कीम लॉन्च की थी जिसका नाम था महापरवाना प्लान। इसके तहत वो फ्रेश इन्वेस्टमेंट्स इनवाइट कर रही थी अलग-अलग इंडस्ट्रीज से और इसमें 25 ऑड और स्टैट्यूटरी कंप्लायंस की क्लियरेंस देने का उन्होंने निर्णय लिया था within a time period of 30 days. तो चलिए बढ़ते हैं आगे हरियाणा की तरफ। हरियाणा ने हाल ही में जियो टीवी के साथ टाई अप किया ताकि 52 लाख बच्चों को जो उनकी पढ़ाई मिस हो रही है ड्यू टू द लॉकडाउन, अ, उसे कम की जा सके और एड-, अ, इंटरनेट के माध्यम से ये बच्चे एक्सेस कर सके अपनी ऑनलाइन क्लासेस। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। जैसा कि हमने बात की कि, अ, महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर मिस्टर उद्धव ठाकरे ने 29 जून को लॉन्च किया है दुनिया का पहला ऐसा plasma therapy cum trial project critical COVID nineteen patients के लिए। इस, अ, थेरेपी को कहा जाता है पैसिव एंटीबॉडी थेरेपी। इसमें जो रिकवर हो गए हैं पेशेंट्स कोविड नाइन्टीन से, उनका प्लाज्मा लिया जाता है और वही सेम प्लाज्मा इंजेक्ट किया जाता है उन लोगों में जो काफ़ी क्रिटिकल हो, ताकि उनकी जो कंडीशन है वो थोड़ी स्टेबल हो सके। और इस प्रोजेक्ट का नाम है प्लाटिना, जो दुनिया का पहला ऐसा plasma therapy cum trial project है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट ने फर्स्ट प्लाज्मा बैंक सेटअप करने का निर्णय लिया है भारत में at the Institute of Liver and Biliary Sciences? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C Delhi. Delhi की सरकार ने 29 जून को अनाउंसमेंट की कि वो सेटअप करेंगे प्लाज्मा बैंक जिसमें कोविड नाइन्टीन जो पेशेंट्स हैं उनकी ट्रीटमेंट की जा सके। भारत का पहला ऐसा ये स्टेट है जिसने गो अहेड दिया है फॉर प्लाज्मा थेरेपी को in the month of April.
और ये जो फैसिलिटी है प्लाज्मा बैंक की, ये सेटअप की जाएगी at the Institute of Liver and Biliary Sciences और ये बाकी जगहों पे भी उपलब्ध होगी आफ्टर the doctors recommendation. चलिए दिल्ली के बारे में कुछ जान लेते हैं। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के लेफ्टिनेंट जनरल हैं मिस्टर अनिल बैजल। तो चलिए let's move to the third question. तीसरा सवाल, इनमें से किस स्टेट ने हाल ही में किल कोरोना कैंपेन स्टार्ट करने का निर्णय लिया है एक जुलाई से, जिसके तहत वो सारी पॉपुलेशन को स्क्रीन करेंगे? पाँच ऑप्शन हैं हमारे पास। तो चलिए the answer is B Madhya Pradesh. चलिए डिटेल्स जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की सरकार ने किल कोरोना नाम का एक कैंपेन स्टार्ट करने का निर्णय लिया है फ्रॉम फर्स्ट जुलाई, जिसमें वो पूरी की पूरी पॉपुलेशन है ऑफ the Madhya Pradesh को उनको स्कैन करेंगी in a period of two weeks, यानी कि एक फोर्टनाइट में वो पूरी पॉपुलेशन को स्कैन करेंगी फॉर कोविड नाइन्टीन। और ये डिसाइड किया था शिवराज सिंह चौहान ने अपनी कमेटी के साथ मिलकर, और ये स्टार्ट होगा from the city of Bhopal. तो चलिए बात कर लेते हैं हाल ही में कौन-कौन सी स्कीम्स लॉन्च की है मध्य प्रदेश सरकार ने। पहला है दीदी व्हीकल, दूसरा है चरण पादुका, तीसरा है एफ आई आर आपके द्वार, चौथा है जन जीवन शक्ति योजना और पांचवा है thanks mom. इनको डिटेल्स में हमने कई सारे वीडियोस में डिस्कस किया है, वहाँ पे जाके आप उन सबको चेकआउट कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको दो स्कीम्स के बारे में रिविजन करा देती हूँ। चरण पादुका ये एक स्कीम थी जो ये चालू की गई थी ड्यूरिंग the lockdown, जिसके तहत जो प्रवासी मजदूर अपने घर जा रहे थे नंगे पैर, उन्हें कम कष्ट हो इसके कारण वहाँ की सरकार उन्हें चप्पल जूते प्रोवाइड कर रही थी। और एफ आई आर आपके द्वार was also launch during the lockdown, जिसमें जो पुलिस है वो आपके घर आ रही थी आपकी एफ आई आर लिखने, ताकि आपको लॉकडाउन में अपने घर से बाहर जाके रिपोर्ट लिखवाने की ज़रूरत नहीं पड़े। तो चलिए बढ़ते हैं आगे चौथे क्वेश्चन की तरफ। Union minister for food processing industries का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में PM formalisation of micro food processing enterprises scheme launch की है। पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is D Harsimrat Kaur Badal. तो चलिए डिटेल्स में बात कर लेते हैं स्कीम के बारे में। जो हमारी सरकार है यानी कि केंद्रीय सरकार ने 29 जून को लॉन्च की है P M F M E, जिसका फुल फॉर्म है P M formalisation of micro food processing enterprises. ये जो हमारे प्रधानमंत्री जी का आत्मनिर्भर भारत अभियान है उसका ये एक हिस्सा है और ये लॉन्च किया है हमारे केंद्रीय मंत्री for food processing industries Harsimrat Kaur Badal. ये स्कीम डेवलप करेगी तक, तकरीबन 9 लाख एम्प्लॉयमेंट, चाहे वो स्किल्ड हो और सेमी स्किल्ड हो, और इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो होगा वो होगा 35,000 करोड़ का।
और इससे 8 लाख यूनिट्स को फ़ायदा होगा, जिसके तहत वो बेटर इंफॉर्मेशन से, बेटर ट्रेनिंग से और बेटर एक्सपोजर से काफ़ी कुछ अर्न कर सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा नॉलेज इकट्ठा कर सकते हैं। इनका जो मेन पर्पस था इस स्कीम को लॉन्च करने का, इसके अलावा वो था कि जो हमारे रूरल एरियाज़ में है, जो हमारे रूरल एरियाज़ में स्मॉल यूनिट्स हैं जिन्होंने लॉकडाउन के टाइम बहुत ज़्यादा हेल्प किया है लोकल लोगों को, उनको आगे बढ़ाने का, मतलब टू गो लोकल। बेसिकली जो हमारी स्मॉल फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेज है लोकल लेवल में जो सप्लाई करती हैं छोटे-छोटे डिस्ट्रिक्ट्स में, गांव में, उनको आगे बढ़ाने का के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे पांचवें क्वेश्चन की तरफ। पांचवा सवाल, हमारी केंद्रीय सरकार ने इमरजेंसी फंड्स के तौर पर युद्ध के लिए लड़ने के लिए कितने धनराशि आपातकालीन स्थिति में दी है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is D, 500 crore उन्होंने किए हैं ग्रांट। अब बात कर लेते हैं डिटेल्स में। जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया और चाइना के बीच में हाल ही में बॉर्डर टेंशन्स चल रहे हैं, इसी के लिए हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने 500 करोड़ रुपीस सैंक्शन किए हैं एज इमरजेंसी फंड्स हमारी आर्म्ड फोर्सेस को, जिसमें जो हमारी तीन आर्म फोर्सेस हैं, इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, ये कुछ डिफेंस के इक्विपमेंट्स खरीद सकती है after consultation with the department of military affairs. तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे छठे क्वेश्चन की तरफ। छठा सवाल, किस देश के साथ हाल ही में भारत ने एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में जॉइंट वेंचर किया है फॉर the खोलंगचू प्रोजेक्ट? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E, Bhutan. हाल ही में भारत ने भूटान के साथ एक हाइड्रो सॉरी यस एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट वेंचर शुरू करने का निर्णय लिया है। ये एक 50-50 जॉइंट वेंचर होगा और ये कोई गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अग्रीमेंट नहीं है। इसके तहत इंडिया और भूटान मिलकर एक 600 मेगावाट का खोलंगचू प्रोजेक्ट तैयार करेंगे, जो पहला ऐसा hydro power joint venture project होगा और ये सेटअप किया जाएगा भूटान के सबसे लीस्ट डेवलप्ड ईस्टर्न रीजन में, जिसका नाम है थ्राशीयांग से। और ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ये कंसेशन अग्रीमेंट साइन किया गया था दोनों देशों के बीच, यानी कि इंडिया और भूटान में। तो चलिए बात कर लेते हैं भूटान के बारे में। भूटान का कैपिटल है थिम्पू। उनके जो प्रधानमंत्री है उनका नाम है लोटे शेरिंग और वहाँ की करेंसी है वो है गुलट्रम। तो चलिए बढ़ते हैं आगे सातवें क्वेश्चन की तरफ। सातवां सवाल, किस ऑर्गेनाइजेशन में हाल ही में 500 मिलियन डॉलर्स अप्रूव किए हैं स्टार्स प्रोग्राम के तहत, जिसके लिए जो हमारी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन सिस्टम है वो इम्प्रूव की जा सके छह राज्यों में? पाँच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is A, World Bank. तो अब बात कर लेते हैं स्टार्स प्रोजेक्ट क्या है और क्यों वर्ल्ड बैंक ने ये सैंक्शन किया है। तो चलिए बात करते हैं। 28 जून को वर्ल्ड बैंक ने अनाउंसमेंट की कि उनके बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स ने अप्रूव किया है 500 मिलियन, यानी कि जिसे इंडियन रुपीस में कन्वर्ट किया जाए तो 3700 करोड़ की मंजूरी दी है उन्होंने एज अ लोन, जिसके तहत जो क्वालिटी है हमारी शिक्षा की उसे इम्प्रूव की जा सके और मेनली ये छः राज्यों में की जाएगी। तो चलिए बात कर लेते हैं वो छः राज्य कौन-कौन से हैं। वो है हिमाचल प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान। ये स्टार प्रोजेक्ट के थ्रू की जाएगी। तो चलिए बात कर लेते हैं स्टार प्रोजेक्ट्स क्या है। इसका मतलब होता है strengthening teaching, learning and results for states programme. ये जो स्टार्स प्रोग्राम है ये एक पार्टनरशिप क्रिएट करता है between India and World Bank. उन्नीस सौ चौरानवे में ये दोनों के, अ, भारत और वर्ल्ड बैंक की साझेदारी है। इसके तहत जो भारत का एजेंडा है एजुकेशन फॉर ऑल, उसमें कई ज़्यादा फ़ायदा होगा। और स्टार्स के पहले भी वर्ल्ड बैंक ने टोटल तीन बिलियन यूएस डॉलर्स दिए हैं भारत को अपने एजुकेशन फॉर ऑल एजेंडा के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं आगे आठवें क्वेश्चन की तरफ। लजरस चकवेरा को किस देश का राष्ट्रपति बनाया गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E, Malawi. ये एक, अ, अफ्रीकन कंट्री है, अ, जिनके हाल ही में राष्ट्रपति बने हैं लजरस चकवेरा, और इन्होंने पुराने राष्ट्रपति मिस्टर पीटर मुथारिका को हटाया है विथ 58.57% ऑफ वोट्स। तो चलिए मालवी के बारे में कुछ जान लेते हैं। मालवी का कैपिटल है लिलोंगवे और इसकी करेंसी है मालवियन क्वाचा। अ, मैं एक बार क्विकली रिवाइज कर देती, अ, करवा देती हूँ कि मालवी हाल ही में न्यूज़ था because EXIM bank जो है भारत का, उन्होंने अब तक टोटल में पाँच एल ओ सीज ग्राउंड की है मालवी गवर्नमेंट को, जिसकी टोटल धनराशि है लगभग 316 मिलियन यूएस डॉलर्स। हाल ही में ये न्यूज़ में आया था because जो फिफ्थ एल ओ सी है जिसका अमाउंट था 215 मिलियन यूएस डॉलर्स, उसने उन्होंने सैंक्शन किया था। भारत का एक प्रोजेक्ट है फोकस अफ्रीका, उसके लिए।
चलिए बढ़ते हैं आगे नौवें क्वेश्चन की तरफ। माइकल मार्टिन को नए प्रधानमंत्री किस देश का चुना गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B Ireland. Ireland के नए प्रधानमंत्री के रूप में माइकल मार्टिन को चुना गया है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं माइकल मार्टिन, जैसे कि हमने बात किया कि आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में उन्हें चुना गया है पाँच महीने बाद, आफ्टर एन इनकॉन्क्लूसिव इलेक्शन। तो चलिए बात कर लेते हैं आयरलैंड के बारे में। आयरलैंड का कैपिटल is Dublin और वहाँ की करेंसी है यूरो। चलिए let's move to the tenth question. दसवां सवाल, आईसीसी के एलिट पैनल को ज्वाइन करने वाले कौन से यंगेस्ट एम्पायर हैं जिनका नाम इनमें से है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B Nitin Menon. तो चलिए बात कर लेते हैं। 29 जून को आईसीसी ने नितिन मेनन जो कि है भारत से, उन्हें इंक्लूड करने का निर्णय लिया है in their elite list of umpires for the upcoming 2021 season. इनसे पहले जो, और नितिन मेनन रिप्लेस करेंगे जो पहले इंग्लैंड के अंपायर थे इस लिस्ट में, जिनका नाम है निगल लॉन्ग। तो चलिए इनके करियर के बारे में बात कर लेते हैं कि इन्होंने क्या-क्या किया है। ये 36 साल की उम्र में इन्होंने कई सारे मैचेस को होस्ट किए हैं, 3 टेस्ट, 24 ओडीआई और 16 टी ट्वेंटी मैचेस। और ये तीसरे नंबर में है भारत से जिन्होंने इस लिस्ट में अपना नाम शामिल किया है। और इनसे पहले तो जो लोग थे वो थे श्रीनिवास वेंकटरमन और सुंदरम रवि। तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is D twenty ninth June. National statistics day हर साल 29 जून को मनाया जाता है to celebrate the birth anniversary of professor P C Mahalanobis. Statistics हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because ये हम लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है कोई भी अ, अ, जो पॉलिसीज़ वगैरह है उसे फ्रेम करने में, और एक एग्जैक्ट डेटा हमें बता देती है ताकि आसानी हो और कहीं कुछ भी मिस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो। इसे one of the special days के रूप में डेजिग्नेटेड किया गया है और ये नेशनल लेवल पे सेलिब्रेट किया जाता है। तो चलिए उनका 2020 का थीम क्या है वो जान लेते हैं। 2020 का उनका जो थीम है वो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स थर्ड, जिसका मतलब होता है ensure healthy lives and promote wellbeing for all at all ages. और दूसरा उनका थीम है एस डी जी फाइव यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स 5, जिसका मतलब है achieve gender equality and empower all women and girls.
ऑल्सो मैंने मिस कर दिया, आपको बता रही थी कि प्रोफेसर पी सी महालनोबिस ने बेहतरीन कंट्रीब्यूशन किया था और उन्होंने इस्टेब्लिश किया था नेशनल स्टेटिस्टिकल सिस्टम। इस सिस्टम को डेवलप करने में उनका कंट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो चलिए with this we come to the ends of today's class. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल ambitious Baba को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Also please visit our website test dot ambitiousbaba dot com, जहाँ पर आप अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए मॉक टेस्ट परचेज कर सकते हैं और उसके बाद आप उसे एक्सेस कर सकते हैं 24/7, चाहे हमारे ऐप में हो या हमारी वेबसाइट पे हो। सो, यहाँ पर आपको banking, S S Cs, railways, JAP, CAP, para 13 और इन सब सब्जेक्ट से रिलेटेड सारे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। Please do check out. Thank you friends, it's all for today and have a great day.